हेलो गाइस, मैं हूँ सर्वेश और आज हमारे पास एक ये पाइप है। तो आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो टेक्नीशियन नहीं है, मतलब जो घर पे कस्टमर लोग हैं उन लोगों के लिए वीडियो है। तो कई बार ऐसा होता है कि हमारा पाइप जो है वो टूट जाता है, कुछ इस प्रकार से, यहाँ से है जैसे, तो ये दो टुकड़ों में टूट जाता है RO का। और हो सकता है कि कभी-कभी टेक्नीशियन लोग छुट्टी पे होते हैं या फिर कोई रक्षाबंधन या फिर दिवाली, होली कुछ भी ऐसा होता है तो टेक्नीशियन भी अवेलेबल नहीं हो पाते हैं और हमारे RO का पाइप टूट गया होता है तो हमें प्रॉब्लम होती है और पानी भी कोई पहुंचाने वाला नहीं होता है क्योंकि सब लोग अपने अपने घरों पे होते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत उठाना पड़ता है और होली वगैरह या फिर दिवाली, रक्षाबंधन कुछ ऐसा त्यौहार होता है तो रिश्तेदार भी घर पे आए हुए होते हैं। तो ऐसे में अगर आपका RO ख़राब हो जाता है या टूट जाता है कोई पाइप वगैरह तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसको ज्वाइंट कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा। तो ऐसे दो टुकड़े में हो जाता है अगर पाइप आपका टूट जाता है या फिर कुछ ऐसे थोड़ा सा हो जाता है यहाँ से, तो उसको काट देना वहाँ से और दो टुकड़ों में कर लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद एक ऐसे नलकी लेना है, पाइप लेना है ऐसा। अभी पाइप कहाँ से मिलेगा? तो ये पाइप भैया आपको कहीं से भी मिल सकता है, हार्डवेयर की दुकान पे मिल सकता है। अगर हार्डवेयर की दुकान बंद है तो आपके घर में पेन पड़े होंगे, जो लिखने वाले पेन होते हैं, कलम, वो पड़े होंगे। आप पेन को काट लीजिए, बीच का जो नलकी होती है निकलती है वो निकाल लीजिए और उसी पेन को काट करके ये दो टुकड़े हैं, एक तरफ से ऐसे कुछ लेना है और दूसरी तरफ से ऐसे, ये अच्छे से लग जाता है, फिट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से ऐसे पानी लीकेज करेगा। अब यहाँ पे आपको एम सील लगा देना है या फिर आपको फेविक्विक लगा देना है, कोई भी सील करने की चीज़ लगा सकते हैं। सबसे अच्छा एम सील रहता है, एम सील बढ़िया अच्छे से पकड़ लेता है, लेकिन तो उसका उसको सूखने में थोड़ा टाइम लगता है। लेकिन अगर तुरंत चाहिए तो आप फेविक्विक भी लगा सकते हैं, अच्छे से काम करता है। तो ऐसे करा के आपको ये तो आपका जुगाड़ू काम हो गया, टेम्परेरी, आपके पास कोई व्यवस्था नहीं है तो आप इसको अचानक अगर कुछ ऐसे होता है तो स्थिति में अच्छे से कर सकते हैं। दूसरा एक और ऑप्शन होता है कि आपका अगर लीकेज वगैरह हो जाता है कुछ भी ऐसा, तो आप जब भी टेक्नीशियन आपके यहाँ RO बनाने के लिए आता है तो उससे थोड़ा जैसा इस टाइप का पाइप ले लीजिए। तो आप उसको बोलेंगे बीस रुपए का पाइप दे दो तो वो काफ़ी सारा पाइप दे देगा, अपने पास रखे रहिए। और इस टाइप के एल्बो ले लीजिए, उससे कम से कम चार पाँच एल्बो ले लीजिए, वो भी बहुत ज़्यादा महंगे नहीं देगा, बीस तीस रुपए के दे देगा। तो इस टाइप के एल्बो और ये पाइप आपको रख लेना है, उसी RO पे रख देना है या फिर कहीं आपको जहाँ पे अच्छे से मिल जाए, समय पे काम वाली चीज़ आ जाए तो ऐसे रख देना है संभाल करके। और जब भी आपका कुछ ख़राब होता है, लीकेज होता है, तो सिंपली इस एल्बो को चेंज कर देना है। और अगर इस टाइप का एल्बो लेंगे आप RO में तो देखिए कई टाइप के एल्बो लगते हैं, तो कहीं कोई एल्बो ख़राब हुआ, कहीं कोई एल्बो ख़राब हुआ है, तो आपको सारे एल्बो तो नहीं रख सकते हैं लेके, लेकिन आपको इस टाइप का एल्बो ले लेना है। अगर मान लीजिए कोई दूसरी टाइप का एल्बो ख़राब हुआ है तो आपको करना क्या है, ये यहाँ पे आप लॉक देख सकते हैं, इसको ऐसे यहाँ से निकालेंगे तो ये निकल आता है, ये यहाँ से यहाँ से निकाल लेता हूँ मैं। ये इस टाइप से निकल आता है, देख सकते हैं। प्लास से पकड़ के देख खींचेंगे तो निकल आएगा, या फिर मुंह से मैंने निकाला है इसको, ये ये निकल आएगा। उसके अंदर एक इसके अंदर वार्सल डला हुआ होता है, उसको किसी चीज़ से निकाल लेना है। मेरे पास स्क्रू ड्राइवर है, या आप कील से या किसी चीज़ से निकाल सकते हैं, बारीक चीज़ से। ये देखिए इस टाइप से इसमें से निकलता है। ये ये ले लेना है। आपकी जो नई एल्बो होगी, अगर आपका जहाँ पे पाइप लगाते हैं, पाइप इस टाइप से अगर, अगर आप लगाते हैं, इसको निकालना डालना कैसे है, इसको अंदर अच्छे से पुश कर देंगे, ये लग जाएगा, फिर नहीं निकलता है। जब भी निकालना होगा तो इसको ये लॉक को अंदर दबाएंगे, इसको खींचेंगे, निकल आता है। लेकिन अगर अच्छे से मैंने पुश कर दिया है फिर भी पानी लीकेज हो रहा है, तो इसका मतलब ये वार्सल ख़राब हो जाता है कभी-कभी। तो आपकी जो नई एल्बो है उसमें से ये वार्सल निकालना है, और वार्सल निकाल करके वार्सल, ये वार्सल ऐसा निकालना है, और वार्सल फिर इसमें नया वाला डाल देना है और पुराना निकाल देना है इसमें से वार्सल। और उसके बाद ये डालने के बाद बरोबर इसको अच्छे से कर देना है पाइप से, अच्छे से हो गया है। और उसके बाद ये लॉक डाल देना है, ये लॉक डाल देना है। उसके बाद अच्छे से लगाना, फिर लीकेज नहीं करेगा ये वाला। तो इस टाइप से एल्बो दूसरा लगा दें आप। अगर ऐसा ही एल्बो आपका ख़राब हुआ है तो सीधा एल्बो ही चेंज कर दें, दूसरा नया वाला एल्बो लगा दें। बट अब कभी-कभी ऐसा होता है कि वो हमारे पास एल्बो अवेलेबल नहीं होता है। आपका हो सकता है कि हैवी बाउल का एल्बो ख़राब हो गया हो सकता है आपकी मेम्ब्रेन का एल्बो ख़राब हो गया है, हो सकता है आपका जो बल्केट लगा होता है जहाँ से इन होता है वहाँ का एल्बो ख़राब। तो अलग-अलग टाइप के कई एल्बो होते हैं, तो कभी कभी नहीं लग पाते हैं ऐसे एल्बो, और सारे एल्बो आप अवेलेबल भी नहीं रखेंगे। तो आपको ये चीज़ चेंज करके आप अच्छे से लीकेज सही कर सकते हैं। और कोई लीकेज होता नहीं है। आपका पाइप टूट जाए वहाँ से लीकेज होगा या फिर यहाँ से, ये दो ही तरीके हैं लीकेज होने के, तीसरा कोई तरीका नहीं होता लीकेज करने का। हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका हो सकता है फ़िल्टर फट गया हो या फिर कुछ ऐसा हो सकता है। अगर फ़िल्टर भी फट जाए तो उसमें भी आप एम सील लगा के आप टेम्परेरी काम चला सकते हैं। बाद में जब आपका समय हो तो आप फ़िल्टर चेंज करवा सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।